रहा है तो हम Prime Time में बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में नंदिनी सेन है, एसोसिएट प्रोफेसर हैं भारती कॉलेज दिल्ली यूनिवर्सिटी की। मेरे ख्याल से आप वहां रहती भी हैं, Gurgaon में रहती हैं। डॉक्टर अशोक शर्मा जी हैं, प्राचीन सामाजिक कार्यकर्ता हैं। आप Gurugram में तो नहीं रहते हैं, Gurgaon में, Gurugram में रहते हैं, तो आप वहां के बाशिंदे हैं, तो first class.
Gurugram में ही रहता हूँ, पैदा भी हूँ।
Nishant Singh Tanwar stand up comedian हैं, अभी आ जाएंगे। और सौरभ आर्या साहब हैं, कारोबारी हैं, जो विदेश चले गए थे लेकिन अब वापस आ गए हैं। डॉक्टर अशोक शर्मा जी,
जी
Gurgaon विलेज Gurugram मिला क्या आपको?
देखिए, देखिए रवीश जी, बात यह है कि मिलने की जहां तक बात है, अपने इतिहास से जुड़ना या अपनी सभ्यता से जुड़ना कहीं गलत नहीं है।
हम्म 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 कौन सी सभ्यता वहां पर बची हुई है?
अगर अपभ्रंश होके वहां देखो,
नहीं, देखिए, हम जब शब्दों का इस्तेमाल करते हैं ना, तो वहां सभ्यता क्या उस वक्त की सभ्यता बची हुई है क्या? क्या वो भी आप लौट लौटा ला रहे हैं आप वहां?
नहीं, हमारा उसका मेरी अगर नहीं, अगर वो संस्कार, वो उन अपने महापुरुषों का, अपने महापुरुषों का जो
नहीं ना, तो अभी सिर्फ नाम पे बात करते हैं। हाँ, हम्म कौन सा संस्कार? वो संस्कार बचा हुआ है, सिर्फ नाम ही नहीं था, तो नाम के आने से वो संस्कार आ जाएंगे।
नहीं, इसीलिए तो नहीं बचा हुआ। देखिए, अगर बाय the way पहचान है, अगर नाम लेंगे तभी तो संस्कार आएंगे।
हम्म हाँ, कैसे आ जाएगा नाम के आने से? क्या संस्कार था उस वक्त का?
अगर मेरे पास, मेरे पास, मेरे
क्या आप लोग, मतलब मैं क्या समझूं कि क्या उस वक्त के तौर तरीके के हिसाब से आप जीने लगेंगे?
नहीं, उस वक्त के तौर तरीके से नहीं जिए तो उस वक्त के मूल्यों को तो हम कहीं ना कहीं आधुनिक
तो हम्म नहीं, नाम और मूल्य दोनों अलग है। देखिए, आप कंफ्यूज कर रहे हैं, नाम और मूल्य अलग है।
नहीं, मैं कंफ्यूज, मैं, मैं, मैं अगर आप मुझे बोल, रवीश जी अगर मुझे बोलने देंगे ना, मैं बिल्कुल कंफ्यूज नहीं कर रहा।
नाम नाम आ गया ठीक है, हाँ हाँ, एकदम आप, हाँ,
कारण यह है कि इस गुरु Gurgaon का नाम बदलने के लिए जो वहां के मूल बाशिंदे थे, यहां दो तरह के लोग आ गए, दो तरह के ये हो गए जो हाँ आए, तो उसमें जो मूल बाशिंदे थे उनको लगा कि Gurgaon जो एक नाम है जो अर्थहीन, कहीं ना कहीं कुछ अपभ्रंशित सा है, तो उसमें कहीं ना कहीं,
हम्म हम्म ठीक बात है, वो बताने की जरूरत नहीं है, वो स्पष्ट है। हाँ, हम्म तो इस देश में बहुत सारा जो भाषा आप बोल रहे हैं हिंदी, ये बहुत हिंदी भी अपभ्रंश से होते होते यहां तक पहुंची है।
लेकिन
क्या हम इसको भी वहां बदल के ले चलें? पहले से प्रयास करना चाहिए।
नहीं, प्रयास तो करना चाहिए ना, प्रयास करना चाहिए निश्चित रूप से। और उसी प्रयास का एक कदम यह है जी, उसी प्रयास का एक कदम है कि हमने एक विनम्र प्रयास किया।
सीरियस हैं आप, प्रयास करना चाहिए।
और ये कोई आज से नहीं, जैसे आप कह रहे थे ना कि ये सरकार का, ये सरकार का नहीं, ये पिछले पांच दस साल से ये प्रयास चल रहा था विभिन्न साहित्यिक सामाजिक संस्थाओं का, और जो बुद्धिजीवी हैं, शिक्षाविद हैं, वो इससे जुड़े हुए थे।
हम्म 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 हम्म
मैं डॉक्टर अशोक दिवाकर का नाम लेना चाहूंगा।
हम्म
अब उन्होंने, उनसे, उनके नेतृत्व में ये प्रयास हुआ, और क्यों ना होता, कारण ये है कि हमें ये महाभारत के अंदर ये पढ़ाया गया, ये हमने समझा कि गुरु द्रोण की नगरी, और गुरु द्रोण की नगरी के अंदर जी।
हम्म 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 नहीं, वो ठीक है, मैं उस पे नहीं जा रहा हूं।
वो गुरु द्रोण की नगरी है, ठीक है, उस उसका नाम Gurgaon है, तो कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं से Gurugram से ही अपभ्रंश होके बना होगा, ठीक है।
जी। जी।
तो जैसे मैंने कहा कि पांडव ने जिस गांव को गुरु द्रोण को दिया है, तो वहां पे मुझे बताइए, आप परंपरा मूल्य की बात कर रहे हैं, तो जो गुरु द्रोण के नाम पे कॉलेज है वहां कौन सा परंपरा है, कौन सी परंपरा है बताइए?
उन्हीं परंपरा उन्हीं परंपराओं को लौटाने के लिए
लौटाने लाए तो वो परंपरा क्या है, मतलब फोटो में बताइए ना, क्या लोग तीर धनुष लेके चलेंगे, क्या करेंगे फिर बताइए फिर।
नहीं नहीं देखिए आप आप इसको अब एक व्यंग्यात्मक मजाक का विषय बना देखिए मेरी बात सुनिए, आज आज अगर आज अगर हम मैं मेरी बात सुनिए, मैं भावुक मैं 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 रवीश जी, मैं भावुकता मैं भावुकता और उसमें नहीं जा रहा, मैं सिर्फ एक बात कह रहा हूं कि अपने अग्रजों को, अपने पूर्वजों को, उनके मूल्यों को अगर हम कहीं ना कहीं आत्मसात करके चलने का प्रयास करते हैं तो उसका मतलब ये नहीं होता।
हाँ नहीं, आप देखिए, नहीं मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, मैं सीरियस बात कर रहा हूं, मेरे कहने का तरीका अलग है, मैं आपसे ज्यादा सीरियस हूं। देखिए आप भावुकता का पक्ष नहीं, नाम बदलना अलग है, लेकिन जैसे आप परंपरा और मूल्य कहेंगे तो मैं पूछूंगा कौन सा परंपरा, कौन सी परंपरा और कौन से मूल्य, और आप उसका जवाब नहीं दे रहे हैं। हाँ हम्म ठीक है, चलिए नंदिनी जी, एक बात सही है कि एक एक अधिकार होना चाहिए। जैसे नोएडा के ही बहुत सारे गांव हैं, इन गांवों की एक त्रासदी को समझिए कि इनकी जमीन था, ठीक है, उनको मुआवजा मिला तो हम लोग भी वहां पे घर खरीदे अपने हिसाब से। एक पहचान का संकट होता है कि ये एक मूल गांव है तो क्यों ना उन नामों को संरक्षित रखने में इतनी क्या समस्या है। जैसे kolkata को kolkata, कलकत्ता को kolkata किया गया, बंबई को मुंबई किया गया, बेंगलुरु को बंगलोर को बेंगलुरु किया गया।
रवीश जी, थोड़ा सा थोड़ा सा डिफरेंस है।
हम्म
kolkata को बंगालीज जनरली kolkata ही कहा करते थे, इट वाज कॉल्ड कैलकाटा वो था, बट ओवरऑल kolkata बोला जाता था।
हम्म हम्म लेकिन मुंबई, बंबई और मुंबई में तो वो भी एक राजनीतिक पक्ष है।
सो वो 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 है, बिल्कुल राजनीतिक बात आ गई और आज भी हम बॉम्बे कह जाते हैं।
हम्म हम्म
मेरा कहने का यही है कि हम Gurgaon में रह रहे थे और मुझे ये लॉजिक समझ नहीं आया कि ये टोकनिज्म के तौर पे एकदम से जो है ओवरनाइट एक नाम आप चेंज कर देते हो और आप कहते हो कि ये हम जो सर कह रहे थे कि हम पूर्वजों को हम याद कर रहे हैं और हम उनके you know उनके याद में हम इस चीज़ को कर रहे हैं, तो हम किस वैल्यू सिस्टम प्राइमरीली अगर हम महाभारत की बात कर रहे हैं, मेरे हिसाब से, एक मिनट मैं कंप्लीट कर लूँ, मेरे हिसाब से वो साहित्य है, तो मैं साहित्य को इतिहास तो मानने के लिए तैयार नहीं हूँ।
हम्म हम्म मैं हाँ हम्म हम्म हम्म
So if it is if it is an it is an epic, और एपिक को मैं साहित्य मानती हूँ, उसकी हम उसको पढ़ते हैं, उसको एंजॉय करते हैं, और हमारे एपिक्स तो बहुत लाइव एपिक्स हैं, मतलब परफॉर्म किए जाते हैं कॉन्स्टेंटली, उस पर बातें चर्चा होती रहती है, तो उसको हम सडनली हम उसको हिस्टोरिक बना दे और उस जगह को जो आप कह रहे हो कि फिर हम वहाँ पहुँच के कि ये युधिष्ठिर ने दान में दिया था और ये गुरु द्रोणाचार्य का लैंड देयरफॉर हो जाता है, इसलिए हम उसको इनके नाम से।
हम्म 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 हम्म
और जो दूसरी बात है, हम किस तरह के आइकॉन्स की बात कर रहे हैं। गुरु द्रोणाचार्य, जैसे आपने बहुत सही कहा, जैसे हम गुरु द्रोणाचार्य कहते हैं हम साथ में एकलव्य भी हमारे जहन में एकदम से
हाँ, लेकिन मैंने ये भी कहा कि गुरु द्रोणाचार्य अवार्ड भी है, है ना?
बिल्कुल गुरु द्रोणाचार्य अवार्ड है,
इसी मेट्रो स्टेशन में गुरु द्रोणाचार्य स्टेशन भी है, एक कॉलेज भी है।
बिल्कुल है, बिल्कुल है, हाँ कहिए।
मेरा एक दूसरा बात कहना है कि ठीक है, हम वो समझते हैं, लेकिन उस जमीन पे देखिए कि उस जमीन पे सदियों से पहचान वाली, वाले कई गांव बसे होंगे। ठीक है, उनका नाम Gurugram ना रहा होगा, Gurgaon ही है, और उनको जमींदोज करके बिल्कुल एक नए तरीके का एक शहर बसा दिया जाता है। कुछ नाम जो पुराने तरीके के हैं उनका अगर संरक्षण हो ही जाए उस उनसे, तो कुछ बदलने वाला ऐसा क्या घट जाने वाला है हमारी स्मृतियों से, वो तो आ जाएगा।
देखिए
जैसे मैं अशोक जी से पूछ रहा था कि आप ऐसा क्या हासिल कर लेंगे, उसी तरह से मैं आपसे पूछ रहा हूं कि उस तरह के नाम अगर आ जाएं, जैसे ये तो करेक्ट किया ही जा सकता है कि Gurgaon विलेज क्यों लिखा हुआ है भाई, वो तो विलेज विलेज में तो ऐसे थोड़ी होता है, तो वही करेक्ट हो जाए। तो कुछ चीजों को वहां संरक्षित किया जाना चाहिए जिससे पता चले कि क्या गांव थे। अब ये कोई हिबिस्कस पता नहीं क्या नाम वाला अपार्टमेंट है, ये भी तो जाती है ना एक तरह से।
बिल्कुल, मैं आपके साथ उस मामले में सहमत हूँ,
अब मैं मैं हम हम सिर्फ Gurgaon के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं, लेकिन जो लोग वहां स्थानीय लोग हैं, अशोक शर्मा जी के पास भाषा है, साहित्य है, तो वो बोल सकते हैं, लेकिन वहां Gurgaon के ग्रामीण लोग इन स्टेशनों का नाम कैसे लेते होंगे अपार्टमेंट का, थोड़ा स्थानीय लोगों के प्रति भी संवेदनशीलता होनी चाहिए।
पर वो रवीश जी, अगर हम स्थानीय लोगों की बात कर रहे हैं तो मेरे ख्याल वो गुड़गावा बोलने में ज़्यादा कंफर्टेबल फील करेंगे, ना कि Gurugram.
हम्म, तो स्थानीय आप नहीं हैं, बाहर आए नहीं।
मैं
देखिए,
नहीं,
मैं भी इस बात से सहमत करता हूँ।
जो लोग स्थानीय से मेरा मतलब वो है जो पहले से पीढ़ियों से वहां बसते चले आए हैं, तो उनका भी कुछ रह जाए ना।
जो जो बिल्कुल जो लोकल्स हैं जी बिल्कुल नहीं, पर
अब एकदम से एकदम से वो क्या अपार्टमेंट का नाम है, मलीबू अपार्टमेंट और वो सब अपार्टमेंट, लबरम फबरम क्या था वो, लेब्रनम, हाँ लेब्रनम, मतलब वो तो बहुत लोग नहीं पढ़ पाएगा, लेब्राडोर लेब्रनम पता नहीं क्या क्या है ना।
<laughs> लैबर्नम अपार्टमेंट
तो इस तरह का नाम आप रख रहे हैं तो वो वहां वो उस पर कोई टिप्पणी नहीं है।
नहीं नहीं तो वो आ, नहीं तो रवीश जी, पर वो संस्कृताइज्ड Gurugram एक्सेप्ट करेंगे?
तो अगर, तो ये जो लेब्रम है ये तो संस्कृत से भी भयंकर है, ये तो मैंने
तो मैं कहती हूँ आप लेबरनम भी चेंज करा दो और Gurgaon को Gurgaon रहने दीजिए।
तो एक संतुलन हो सकता है। देखिए, मैं ये कहता हूं कि एक एक स्तर पर यह हास्यास्पद लगता है फैसला कि आप Gurgaon को Gurugram कर देते हैं, ठीक है, लेकिन एक स्तर पर हमें भी सोचना चाहिए कि जो लोग वहां पे सदियों से बसे रहे हैं, क्या उनके बसे होने की कीमत सिर्फ मुआवजा है?
बिल्कुल
तो क्यों ना हम उन अपार्टमेंट को, मॉल को बचा बनाते हुए उन निशानियों को भी कुछ बचा के रखें ताकि हम दिखा सकें, है ना,
बिल्कुल, ये it's a very good suggestion. मतलब अगर हम ये कर सकते हैं उसको।
है ना। तो उस उसमें अब हमारे साथ सौरभ आर्या साहब हैं। सौरभ आर्या साहब, जिस तरह से ट्विटर पे एक तरह हंगामा हुआ कि आ, कि ये नाम बदलने से अब khattar सरकार कह सकती है कि आ, हरियाणा में बदलाव हुआ, लेकिन रणदीप हुड्डा की एक बात है, जैसे मैंने नंदिनी जी से बात की कि स्थानीय संस्कृति और उसके प्रतीकों को थोड़ी जगह मिलनी चाहिए, लेकिन रणदीप हुड्डा ने उसकी दूसरी व्याख्या की है। उनका कहना है कि Gurgaon को Gurugram करना हरियाणा की संस्कृति, बोली, इतिहास पर वार है, ग्राम हमारा शब्द ही नहीं है, ये क्यों किया गया है?
बिल्कुल सही बात। अगर आप किसी यहाँ हरियाणा के किसी गांव के बंदे से बात करेंगे, वो अपने आप को गांवड़ू कहना पसंद करेगा, गांव का कहना पसंद करेगा।
हम्म
आपने कभी किसी सुना है कि मैं Gurgaon ग्राम गया हूं, मैं ढूंढाहेड़ा ग्राम गया हूं?
हम्म
बिल्कुल।
कोई यहाँ पे ग्राम वर्ड यूज नहीं करता।
हम्म
दूसरी बात, आज की ये डेट में हम 21वीं सदी की ओर जा रहे हैं, हम हिस्ट्री को भी नहीं छोड़ रहे हैं, हम आगे भी नहीं बढ़ पा रहे हैं। जितने भी यहाँ पे पॉपुलेशन Gurgaon में रहती है, they are adaptable, they are use to the word Gurgaon.
हम्म हम्म
आज Gurugram रख दिया, कल को हम थोड़ी दूर बाहर जाएंगे, वहां पे नाम चेंज जाएगा।
हम्म
जब तक एक टाइम आएगा कि आने वाली जनरेशन को नाम याद होंगे, वो नाम चेंज होते जाएंगे।
हम्म
इसीलिए Gurgaon जो एक शब्द सबके नाम पे मुंह पे चढ़ा हुआ है, millennium city के साथ Gurgaon लिखा अच्छा जाता है, साइबर हब के साथ Gurgaon लिखा अच्छा जाता है।
हम्म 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 हम्म
कोई कहेगा जी कहां से आप? जी Gurugram से हैं। आपके यहाँ देखने वाली जगह कौन सी है? जी साइबर हब।
हम्म अब देखिए ना, मैंने भी आ, वो मैग्नोलिया लिखा हुआ था तो मैं भी ऐसे ऐसे नाम है, मैं मंगोलिया पढ़ लिया उसको, है ना।
अब उसका भी नाम आप हिंदी या संस्कृत में रखिए।
तो अब कहां से इतना दक्ष हूं, लेकिन चलिए डीएलएफ मैग्नोलिया है। पर एक बात बताइए कि आ, ये सही बात है कि ग्राम भी एक तरह से थोपा जा रहा है। तो जो मैं कह रहा था कि स्थानीय संस्कृति को जगह मिलनी चाहिए तो उसको Gurgaon ही रहना चाहिए था या Gurugaon रहना चाहिए था फिर, है ना। तो सरकारों ने और मांग करने वाले में भी एक कमी है। लेकिन एक सौरभ जी अभी याद दिलाएं आपको, 2004 में चौटाला ने मेवात के कुछ हिस्से को मिलाकर सत्यमेवपुरम बना दिया था मेवात को लेके। तो इस तरह के हरकतें हमारी सरकारें करती रहती हैं। पर जो आप कह रहे हैं कि Gurugram बोलने में दिक्कत है, तो दिक्कत बहुतों को मिलेनियम बोलने में भी है। जैसे मैंने मंग, मैग्नोलिया को मंगोलिया समझ लिया, या ये पता नहीं लेब्रनम है, कॉम्प्लेक्स है, ये भी बोलने में दिक्कत है।
आज की डेट में अगर आप लोकल एक Gurgaon के बंदे की बात करें और आप रोड पे जाएं, उससे आप पूछेंगे ना आप भैया ये शहर कौन सा है, वो आपको कहेगा जी Gurgaon.
हम्म हम्म
आप किसी उद्योग विहार वाले बंदे से पूछेंगे भैया यहाँ पे साइबर हब कहाँ है, वो कहेगा भाई साहब वो रहा। बट अगर आप थोड़े टाइम बाद, चलो हम कहते हैं आज से हमारे शहर का नाम Gurugram हो गया, कितने लोग Gurugram को अडेप्ट करेंगे और उसको एक्शन में लेके आएंगे?
हम्म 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 हम्म
कोई भी नहीं लेके आएंगे। बहुत, मैं ये नहीं कहता कोई भी नहीं, very few people.
हम्म
But basic जो फंडा एक नाम चेंज करने का होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि हर एक के लिए एक्सेसिबल चीज होनी चाहिए, नाम है उसके अंदर क्या उसकी इंपॉर्टेंस है।
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि जितने लोगों से मैंने बात की फोन पे, मेरे पास बाहर से भी दोस्तों का फोन आया जो Gurgaon से बाहर सेटल्ड हैं, उन्होंने बोला भाई नाम चेंज हो गया, Gurugram हो गया। मैं कहा हाँ भाई Gurugram हो गया। कह रहा भाई क्या बात, कोई नवा गिमिक चला है कोई, मतलब दुनिया का ध्यान बांट रहे हैं नाम चेंज करके।
हम्म अशोक जी, ये भी एक बात है कि अब बताइए, ग्राम तो आपकी संस्कृति का हिस्सा नहीं है ना, जो हरियाणा है, है ना?
रवि रवीश जी, ये
हरियाणा में आप मुझे बताइए कहाँ लोग ग्राम बोलता है?
संजय ग्राम हमारे Gurgaon में, अगर सौरभ जी Gurgaon में रहते हैं तो आज से नहीं
हम्म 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 हम्म।
बिल्कुल राजीव राजीव
पिछले कम से कम
अब
नगर के
25 साल से
जैसे
पास।
बना हुआ है।
लेबरनम है, इसका नाम अमलतासी रख देते तो सुंदर लगता ना।
नहीं, मेरे, मेरा मेरा एक निवेदन, मेरा एक निवेदन, ग्राम ग्राम शब्द सुना है सौरभ जी ने, शायद ना सुना हो, लेकिन Gurgaon अगर रहते हैं तो संजय ग्राम एक कॉलोनी है, बहुत बड़ी कॉलोनी है।
हम्म हम्म। आप मुझे बताइए। हम्म हम्म हम्म। नहीं, ये अलग बात है, ये कॉलोनी का नाम बसाना, वहां हरियाणा के जो मूल गांव हैं पुराने, उनका नाम बताइए, कौन सा ग्राम है बताइए।
मेरे मेरी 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 एक बात तो सुनिए। देखिए, अगर मैं एक बात बताऊं, और दूसरी बात यह है कि अगर उसको
अशोक जी, आप तो एक संजय ग्राम गिनवा रहे हैं, आप मुझ
सौरभ जी मेरी एक बात सुन लीजिए, जहां तक नाम पे चढ़ने का है, फोन आपके पास आए हैं तो फोन मेरे पास भी बहुत आए हैं।
हाँ। हाँ।
हम एक सामाजिक से जीव हैं और निश्चित रूप से उन्होंने उन्होंने बधाई भी दी है कि अच्छा है जी, कम आ, आपका ये प्रयास कम से कम सफल तो हुआ, एक किसी ए, उससे उद्देश्य से तो जुड़ा।
हाँ। हम्म
और जहां तक नाम परिवर्तन है तो निश्चित रूप से सौरभ जी बचपन के आपके नाम से और सौरभ जी बुलाने में कुछ फर्क तो पड़ता है।
हम्म हम्म। सर आप अशोक जी बता नहीं रहे, हरियाणा के लोग, क्या ये बात सही नहीं है कि हरियाणा के लोग गांव गांव ही बोलते हैं? बोलते हैं ना, बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं?
हाँ बोलते, बिल्कुल बोलते,
तो आप कितना चीज करेक्ट करेक्ट कीजिएगा फिर तो हरियाणा के लोग जिस तरह से बोलते हैं वो तो संस्कृत भी नहीं है, वो हिंदी भी नहीं है, वो सब चल के ट्रेनिंग दें आपको, हैं?
लोक लोक शैली का है, लोक शैली, लोक भाषा।
उसको ट्रेनिंग दिया जाए कि उसको कैसे बदलना है, कैसे आपको बोलना है, या उस भाषा को जैसे हरियाणवी है उसको हरियाणवी ही रहने दिया जाए।
ये मंगोलिया बोलना सीखा ना जी, मंगोलिया बोलना सीखा ना, जो आपने अभी कोई ऐसे लेट ये स्पेनिश और पता नहीं कितने नाम आपने अभी गिनवाए, वो लोगों ने आखिर बोलने सीखे ही ना।
हाँ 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 हाँ, वो तो हाँ हाँ हम्म हम्म
अगर वहां रिक्शे वाले को भी ये कहा जाता है कि मुझे मंगोलिया जाना है, तो वो ये नहीं कहता कि आप हिंदी में बताइए या हरियाणवी में बताइए, वो वहीं लेके जाता
हम्म हम्म। तो आप थोप रहे हैं
अशोक जी,
नहीं मैं
ना, उसी तरह से जैसे
अशोक जी,
देखिए
वो नाम थोपा
एग्जैक्टली।
देखिए हम मैं थोपने वालों का, रवीश जी मैं थोपने वालों का हिस्सा नहीं हूं, मैं थोपने वालों का हिस्सा नहीं हूं।
गया वैसे ही आप थोप रहे हैं, आप थोप रहे हैं ना नंदिनी जी।
नहीं नहीं अशोक जी, मैं आपसे एक चीज पूछना चाहूंगा यहाँ पे।
And and why a Sanskritized name sir? आप बिल्कुल आप एक संस्कृत
हाँ,
अशोक जी, मैं आपसे एक चीज पूछना चाहूंगा।
वाला नाम लेकर Gurugram, और
अच्छा, संस्कृत से ऐसा ऐतराज भी क्यों? मैं
सर
कौन सा एतराज कर रहा है?
नहीं नहीं, जैसे इन्होंने कहा
एतराज नहीं
हाँ
ना संस्कृताइज,
कर रहे हैं, पर पर ये
हाँ
जैसे इन्होंने कहा ना,
संस्कृताइज तो हुआ है ना सर।
हाँ,
सर
मतलब आज एक बात है
ऐसा है सर, एक मिनट बता दूं मैं, एक हर बात को आप उससे मत ले जाएं।
ऐतराज की बात नहीं कर रहे, ऐतराज
जी,
जब हम हिंदी बात लिखते हैं तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि संस्कृताइज्ड हिंदी ना लिखें, मतलब बोलचाल की हिंदी लिखें, ठीक है।
हाँ
तो इसका मतलब ये नहीं होता है कि आप संस्कृत का विरोध कर रहे होते हैं, ठीक। आप, आप मर्जी से मजे से संस्कृत बोलिए और उसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो इसका, लेकिन हर बात का इंटरप्रिटेशन आप अपनी मर्जी से ना निकालें, मतलब कि उसको संस्कृताइज का नहीं, आप अपनी राय तो
जी, हाँ, अपनी राय तो अप, अपनी राय तो कहने का हक है।
रवीश जी, मैं इस मैं अशोक जी से
कहेंगे आप, लेकिन हाँ सौरभ जी,
मैं अशोक जी से एक बात कहना चाहूंगा। मेरे एज पर मी एक शहर जो होता है वो एक इंसान की शहरी का वजूद होता है।
बिल्कुल।
अब जैसे कि Gurgaon से, अब Gurgaon एक ग्लोबल मैप पे एक उसने ऐसी जगह बनाई है जहां पे वर्ल्ड की 50% 500 फॉर्च्यून कंपनीज अपना होल्ड रखती हैं।
हम्म
अगर आज की डेट में मैं कहीं बाहर जाऊं और मैं किसी को बोलूं जी, आ, उन्होंने पूछा कहाँ से आए हो, रादर कि मैं उनको बोलूं कि नए नाम से बोलूं जी मैं Gurugram से आया हूं, उनको थोड़ा समझने में मुश्किल होगा, मुझे हेल्प लेनी पड़ेगी, सर दिल्ली के पास है।
हम्म। क्या सचमुच इतना मुश्किल नाम है? देखिए, नाम रखने की एक समस्या है, लेकिन समझने की, तंवर साहब हमारे साथ निशांत है। निशांत, मतलब इस Gurugram करने में इतना ह्यूमर का पुट कहां से लोगों को दिख गया कि इसमें कि क्या मतलब शहरों को अपनी पहचान, जो शहरी हैं Gurgaon के, आ, अपनी पहचान इतनी प्यारी है उन्हें कि वो अपने हाथ से नहीं जाने देना चाहते हैं।
रवीश जी, जब सबसे पहले मुझे पता चला कि Gurgaon का नाम बदल रहे हैं, मुझे पता नहीं था नया क्या है, मुझे सिर्फ इतना पता चला था कि नाम बदल रहे हैं, तो मुझे लगा कि अरे यार इन्होंने डीएलएफ रख ही दिया, तो इसलिए <laughs> थोड़ी सी राहत मिली ये।
तंवर जी, कई लोग तो ये भी कह रहे हैं यहाँ का नाम जमैका भी हो जाएगा,
<laughs> जी निशांत।
हाँ, ये बीजेपी की आवाज़ है, है ना?
हम्म
हाँ, तो
क्योंकि जब पिछली कांग्रेस की सरकार गई है वहां से कहते हैं कि
हम्म
जी,
जमैका ही है Gurgaon, तो इसका नाम जमैका रख दो।
सौरभ निशांत बोल रहे हैं। हाँ एक सेकंड। हाँ
अरे हाँ, तो ये सुन के अच्छा लगा कि Gurugram हुआ है, डीएलएफ नहीं हुआ है।
हम्म
पर नाम भी बदल के मुझे ऐसा लगता है कि नाम बदलने में फिर मतलब धीरे धीरे मुझे, क्योंकि इंडिया भी ऐसा है ना, इंडिया से पहचान नहीं आ रही तो उसका भी नाम बदल दो। धीरे धीरे इतनी मुश्किल से लोग Gurgaon को जानने लगे थे, तो Gurgaon में बहुत सारी चीज़ें बदलने लायक, मैं ये नहीं बोल रहा।
हम्म
वहाँ पे आप देखेंगे तो रास्ते पे इतने सुअर घूमते हैं, वहाँ पे रोडें इतनी ख़राब हैं। सोना रोड पे जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ पे तो हमें घर मिलने के दो साल बाद तक तो रोड ही नहीं थी।
हम्म।
ऐसा लगता था कि हम आ रहे हैं घर और फिर रास्ते में आधे रास्ते बाद ऑफ रोडिंग कर रहे हैं।